लेकिन आप डिफरेंस को समझिए एंटी-CAA प्रोटेस्ट में क्या हो रहा है हिंदुस्तान का जंडा उल्चा है हिंदुस्तान का कॉंसिक्यूशन हमारे हाथों में है और उनकी रालियों में कैसे आने लग रहे हैं देश के गदारों को बोली बारोसालों को यहीं डिफरेंस सब्सक्राइब से तश्रीफ लाया हूं मुझे ज्यादा कुछ बोलना रही हाता इसलिए मैं अपनी बात को सिर्फ एक मिनिट के अंदर रखूंगा और वक्त के तखाजा को भी बदे नसर रखते हुए मुझे चाहिए था कि मैं पेपर लाकर पढ़ू लेकिन मेरे पास पे प्रधान मंतरी नहीं बना हूं गोपहीलों से हम बैंकलोर में देख रहे हैं दिल शाहिनबाग में हमारी माएं और महें और कई और जगाह मेंबनाकि हिंदूस्तान के कोका कोन में निक्यादीा प्रोटेस्ट करें उतना असर नहीं होगा जितना असर चंद माँ और बहनों के प्रोटेस्ट करने से होता है और आपिस्ट को काउंटर करने के लिए और उनकी निज्टेस्ट करें निया कि हो रहा है हिंदुस्तान की हमारे हां और उनकी आपने कैसे नहीं लग रहे हैं देश के गंदारों को वोली बार्वसालों को यहीं डिफ़ेंस हमज़ी जिए और पुलीस की जो अट्रोसिटी साइं स्टूडेंस के ओपर चाहे वह चामिया की स्टूडेंस एक बीच टार्ट है अगर यह देशर कर नहीं है तो क्या देशर कर नहीं स्टूडेंट्स को मारा चा रहा है आज जो भी टॉप आफ़ारिटी से वह सब भी एक नाइक जिन स्टूडेंट्स रहे हैं इस टूडेंट्स ही है वह जो आगे चलकर हिंदुस्तान कर मुस्तफिल बनेंगे तो अफिस बेर गए और इन पर अटैक आवासु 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 शाहिन बाद मांगे, बंगलार के बिलाल बाद मांगे, जाम्या वाला बाद मांगे, आजादी, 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 झाल झाल